Hello and welcome back. तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि आज जो मैं आप लोगों को बताने जा रही हूँ वह रेमेडी जो आपके बालों को घना बनाएगी, बालों को वॉल्यूम बढ़ा देगी, बालों में शाइन लाएगा, उन्हें सॉफ्ट कर देगी और अगर आपके बाल सफ़ेद हो रहे हैं तो बालों को सफ़ेद होने से रोकेगी और आपका हेयर फॉल की प्रॉब्लम को भी दूर करेगी। तो यही तरीका मैं आपको बताने जा रही हूँ। दो रेमेडी मैं आपको बताऊंगी। पहली रेमेडी आपके बालों में 30 मिनट पहले लगानी है, हेयर बाथ लेने से पहले, और दूसरी रेमेडी आपको शैम्पू में घोल करके लगानी है। आप वीडियो को पूरा देखिएगा क्योंकि हम में से ज़्यादातर लोग वीडियो को स्किप करके देखते हैं, जिसकी वजह से उन्हें रेमेडी का पूरा फायदा नहीं मिल पाता है। वो कुछ ना कुछ गलतियां कर देते हैं। तो आप जब भी नहाने के बाद टॉवल से बाल सुखाते होंगे तो आपकी टॉवल पर कंघी पर टूटे हुए बाल अक्सर आपको नजर आ जाते होंगे, जिसकी वजह से आप उदास हो जाते हैं। तो आज इसी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन लेकर आई हूँ। तो आपको पता भी नहीं होगा कि किचन में मिलने वाली है चाय पत्ती आपके बालों के लिए कितनी कमाल की हो सकती है। दरअसल चाय पत्ती में पाया जाता है कैफीन, और यह कैफीन हमारी स्कैल्प में बनने वाली डेड हार्मोन के प्रोडक्शन को कम करता है और होता है जीटीएस हार्मोन। अब ये हार्मोन क्या है? जीएसटी हार्मोन वो हार्मोन है जिसकी वजह से हेयर फॉल होता है। तो चाय पत्ती जीटीएस हार्मोन को कम कर देती है, यानी कि हमारे बाल कम टूटते हैं। साथ में चाय की पत्ती में पाया जाता है टेनिक एसिड, और यह टेनिक एसिड हमारे बालों को काला करने के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। अब जानते हैं रेमेडी को हमें कैसे बनाना है। इस उपाय को करने के लिए हमें एक बर्तन में एक बड़ा कप भर के पानी लेना है और छोटा चम्मच हमें चाय की पत्ती इसके अंदर ऐड करनी है। ध्यान रखिएगा चम्मच का साइज छोटा लेना है और डेढ़ चम्मच चाय की पत्ती इसके अंदर ऐड करनी है। अब इसे हम गैस पर रख देंगे और थोड़ी देर के लिए उबाल लेंगे। आप देखेंगे कि पानी का कलर जो होगा वह चेंज हो जाएगा, यानी कि चाय की पत्ती में जितना भी चाय का अर्क था वह सारा का सारा पानी में आ जाएगा। तो ये बनकर तैयार हो गया है। इसे छान लेना है किसी बर्तन में। अब इसे लगाना कैसे है वह जान लेते हैं। हमेशा अप्लाई करते हैं अपने स्केल पर। बालों पर मेहंदी लगाते हैं तो उसके अंदर भी चाय की पत्ती ऐड करते हैं। उसका यही कारण है कि चाय की पत्ती हमारी स्कैल्प की इन्फेक्शन को दूर करती है, खाज खुजली को दूर करती है। अब इसमें ऐड करना है लाल प्याज और आधा नींबू का टुकड़ा। जैसा कि हम सब जानते हैं लाल प्याज के अंदर सल्फर पाया जाता है जो हमारे बालों के लिए बहुत ही असरदार होता है। प्याज को अच्छे से कद्दूकस करके इसका रस निकाल लेना है। इस चाय पत्ती के पानी में इसको डाल देना है प्याज के रस को। इसके अंदर ऐड कर दूंगी नींबू का रस। इन तीनों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। इसमें ये जो प्याज है ये सर की त्वचा होती है, उस पर डेड स्क्रीन की लेयर जम जाती है, उसे हटाएगा, बालों में साफ करेगा। अब जान लेते हैं कि इसको कैसे लगाना है अपने बालों में।
तो आपको क्या करना है, एक कॉटन यानी रुई के टुकड़े के जरिए बालों की जड़ों में इसको लगाना है। सीधा बालों की जड़ों में हम इसे पहुंचाएंगे, जिससे कि हमारी स्कैल्प की त्वचा से सारा का सारा इन्फेक्शन दूर हो जाएगा। जिन लोगों को लगता है कि प्याज के रस का इस्तेमाल करने से उनके बालों में बदबू हो जाएगी, तो किसी भी एसेंशियल ऑयल की तीन से चार बूंद इसके अंदर डालकर इस्तेमाल कर सकते हैं, तो आपको बदबू नहीं आएगी। साथ में आपको इस रेमेडी को कम से कम तीस मिनट और मैक्सिमम चालीस मिनट के लिए ही अपने बालों में रखना है। ज़्यादा देर तक आप मत रखना, कम से कम तीस मिनट तो आपको रखना ही रखना है, जिससे कि प्याज का रस और चाय की पत्ती को आपके बालों की जड़ों तक पहुंचाने का वक्त मिल पाए, ये चीज़ आपके बालों पर अपना असर दिखा पाए। अब आधे घंटे के बाद आप अपने बालों को वॉश करेंगे। बारी आती है आपके बालों को साफ करने की। इसके लिए आपको क्या करना है, चाय की पत्ती में कुछ बंदे आपको नींबू के रस की डालनी है और फिर आपको उसमें कोई भी शैम्पू, जो भी शैम्पू आप घर पर इस्तेमाल करते हैं, उसको इसमें डाल देना है और फिर अपने बालों में लगाकर बालों को अच्छे से धो लेना है। इस तरह से अगर आप हफ्ते में एक बार भी करते हैं तो यकीन मानिए आपके बाल इतना ज़्यादा चमकदार, घने और काले हो जाएंगे कि आप खुद देखकर हैरान हो जाएंगे। तो आज से ही इस रेमेडी को बनाकर लगाना शुरू कर दीजिए, आपको चौंकाने वाले रिजल्ट मिलेंगे। और अगला वीडियो किस टॉपिक पर बनाएं ये भी ज़रूर कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। ऐसे ही मज़ेदार वीडियो को देखने के लिए वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।